क्या आप भी अपने YouTube Shorts को वाइरल करना चाहते हैं और उन पर millions of views लाना चाहते हैं तो इस वीडियो को end तक देखेगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ बताऊंगी कुछ amazing techniques जिसका use करके आप अपने Shorts को वाइरल कर सकते हैं काभी अच्छे views ला सकते हैं और यह जि कि सारी जो टिप्स हैं वो आपके लिए helpful रहेंगी तो वीडियो को end तक देखेगा एक भी टिप छोड़ियेगा मत तो चलिए फिर वीडियो के शुरू करते हैं Hello everyone I am Harmeet Welcome you all on WSQ Tech channel so आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं YouTube Shorts की ओल्रेडी मैं बात कर चुकी हूं जहां से जितनी मर्जी चाहें उतनी YouTube की वीडियो कोई भी डाउट है प्रॉब्लम है तो उन सारी वीडियो में आपको मिल जाएंगे जो जो टॉपिक में प्रॉब्लम आरी है YouTube से रिलेटेड वहां पर सारी वीडियो हैं अवेलेबल है पूरा कोर्स है अभी तक YouTube शुरू भी नहीं किया है ना तो पहली वीडियो से शुरू करो और एंड तक सारी वीडियो देखो ज्यादा वीडियो नहीं है सारी आपी के लिए है सारी फ्री है और जो बेस्ट कॉंटेंट जो हम अपने चैनल पर यूज करते हैं वो मैं जो सारी चीज़ें आपको बताई है तो म आप श्यारे यहारे वीडियो चैनल पर लाँच करते हैं सब्सक्राइब करें तो चार्य यहां पर मइंक्षर करें सबस्क्राइब कर नहीं कि नहीं कि अप्तिमाइस करें ऐसी अहोता जिंगा फृव में क्या करते है आपने चीज़ें काम करता है ओडियंस को एंट तक देखें तो वह जादा से जादा लोगों तक पहुंचेगी और यूट्यूब खुद उन्हें प्रमोट करेगा और शॉट्स को यूज करके आप अपने सब्सक्राइबर्स भी बढ़ा सकते हो तो मेक शूर आप इस वीडियो को एंड तक देखो चलिए जी तो पहली टिप जो मेरे लिए आपकी लिए है कि चार से पांठ हश्टेग्स आपको लगाने है चाइटल में दास इट कुछ नहीं करना इसके अलावा चीक है इसके अलावा आप एक मेरे लिए टाइटल लिख सकते हो लेकिन 4-5 hashtags बस यह आपका SEO रहेगा जो शॉट्स के लिए शॉट्स एपलोड करो और बस 4-5 hashtags लगा दो make sure कि वो जो हैस्टेग हैं पहला हैस्टेग हो हैस्टेग शॉट्स ठीक है पहला हैस्टेग कौन सा होगा है और उसके बाद में तीन या चार आप हैश्टेग लगाओ जो कि आपकी content से related हो जैसे आप GK की video बना रहे हो तो हैश्टेग GK, हैश्टेग General Knowledge, हैश्टेग competitive exam, right? उसके अलावा अगर आप fashion से बना सकते हो तो हैश्टेग fashion, हैश्टेग style, इस तरह के आप tags लगाओ, 4-5 हैश्टेग से जादा नहीं लगाने हैं, तो यह सिर्फ tags में आपको यूट करना है, बाकी titles, thumbnail, description इसकी हमें नहीं जोरत पढ़ने वाली, all right, लेकिन title से related भी एक tip है, जो मैं आपको इस video के end में बता कर सकते हैं, all right, मैंने आपको बताया था कि लाप टॉप से जब भी आप shots upload करते हैं, तो normal आपको वीडियो की तरह ही करना है, बस अगर आपकी वीडियो एक मिनट या एक मिनट से कम होगी, तो वह shots की तरह आजाएगी, all right, लेकिन यहाँ पर जो tip है आपके लिए, यह तो मै ser, सिर्द से 20 सेकंड की आपकी वीडियो गनाई है, क्योंकि देखिया हमें, जादा से जादा ओडियो को क्या करना है, कहा हमारी गाल से जो रेकिंट टक हमारी ओडियो देखें तो इसलिए आप टार्गेट कीजिए, 10 से और 20 सेकंड की होनी चाहिए इसी में ही आपका जो एक creativity है आप दिखा दें इसी में जो आप educate करना चाहते है अपनी audience को वो शो कर दें तो यह चीज ध्यान रखेंगे उसके अलावा जो मेरा next आपके लिए टेप है वो यह है कि अपनी वीडियो में suspense create करो तीन सेकेंड जो पहले के जो initial तीन सेकेंड होंगे न वही आपके चैनल को views दलाएंगे तो तीन सेकेंड के बाद में हमारी audience बस यह हो रहा है कि क्या है इस वीडियो में तो starting जो आपके shots के होनी चाहिए वो बहुत ही suspense होनी चाहिए कि क्या आपको पता है या फिर ये fact जानकर आप रह जाएंगे दंग ये कुछ ऐसी आपते हैं जो आप follow कर लो जिंदगी में कभी भी आप असफल नहीं होंगे तो इस तरह की कुछ suspense create करो ये तीन style जो की हर मौसम में चलेंगे ये तीन चीज़ें जो आपको करनी ही करनी है if you want to be happy forever कुछ इस तरह का suspense create करो like जैसे drum rolls हो कि बस अब आगे क्या होने वाला है वो देखना है जैसे कि ये कहानी सुनकर आप बहुत inspired हो जाएंगे ये चीज जानकर ये बात जानकर ये news जानकर आप एकदम डंग रह जाएंगे तो ऐसा कुछ content बनाना है जो की 3 second के अंदर suspense create कर दे हमारी audience के लिए और audience उस video को आगे द जाओ educate कर दो उन्हें entertain कर दो तो 15 second में आपको अपनी सारी creativity जिन्दगी भर की दिखा दे नहीं है और राइट जी उसके बाद में आता है कि क्या अब बना है देखिए सबसे जादा जो popular है ना YouTube पर देखिए वैसे तो कई सारी चीज़े हैं लोग slow motion की video बना रहे हैं और चल में Shorts Fund का फायदा उठाना चाहते हो और सच में चाहते हो कि YouTube आपको recognize करे कि हाँ यह बंदा जो है यह YouTube community के लिए कुछ कर रहा है तो यह जो मैंना आपको कुछ हैं पर एक चीज़ बताई है कि trending topic one-liner topics अगर जेकी मालेजर जीके के आपको बना सकते हो कि आपको पता है भारत पर बता सकते हैं और I bet you, I guarantee you यह जो मैंने जितने आपको topic बताया है यह सारे आप use करें और इस तरह के topic बनाए जिसमें one-liner topic है कुछ fact बताएं किसी celebrity के बारे में कोई topic या फिर आप किसी जीकी के बारे में कोई topic बता सकते हैं या फिर किसी fruit के बारे में कुछ बता सकते हैं YouTube और सोच रो क्या करें है YouTube पे तो एक-एक लाइनर के ना टॉपिक बना दो और अमेजिंग एक मंत के अंदर इसरल देखना चीक है कॉमेंट करके जरूर बताना कि क्या आपको benefit मिला है उससे और राइट सो मैं आपका वेट करूँगी तो trending topic one-liner topic एक example भी मैं आपको यह लिख दिया है इस तरह से बनाए फिर इस तरह से वीडियो में चलना चाहिए जैसे हमारा 10 second निकला तो आप यहां पर जैसे जो भी इसका सही आंसर है उसको आप हाइलाइट कर दो उसके बारे में एक टेक्स अप्लोड कीजिए जैसे अगर आप सब में से किसी ने मेरा पिंट्रिस वाला कोर्स देखा है पिंट्रिस का कम्प्लीट कोर्स इसी चानल पर अवेलेबल है किस तरह से आप पिंट्रिस के लिए पिंस बनाकर उन पर टेक्स ओवरलेड कर सकते हैं तो शॉट्स में भी आप टेक्स ओवरलेड कीजिए और अगें वो टेक्स ऐसा होना चाहिए जैसे यह एक शॉट है इसके ओपर देखिए कुछ लिखा हुआ है मैं यहापर टाइटल हमने उसकी बात नहीं कर रही मैं बात कर रही हूं यहाँ पर बेसिकली मेरे जो शॉट चल रहा है जो वीडियो चल रहा है उसके ओपर कुछ लिखा होना चाहिए चीक ही तो देखिए यह एक शॉट बना हुआ है दुनिया में तीन ऐसे देश भी हैं यूट्यूब बैन है तो इस तरह के कुछ creativity कि पीछे voice चल रही है लेकिन उसके उपर text आया हुआ है तो ऐसा कुछ आप बता सकते हैं और पहले जो मैंने आपको example बताया था यह वाला यहां पर भी हमने क्या किया है text overlay किया है तो text वाले जो shots है वो काफी जादा popular चल रहा है तो यह चीज भी आप है उनको entice करें आप देखिए वैसे तो shots में title हमें नहीं दिखता इतना मतलब focus नहीं जाता उस पर लेकिन कोई person अगर आपका channel खोलता है तो उसमें आपके thumbnail होंगे उसमें आपके title लिखे होंगे भली वो short video या traditional video एक जैसा दिखेगा okay तो ऐसे case में आपको title thumbnail ऐसा रखना ह और अब यह जो tip है ना यह आपको जैसे मैंने बोला ना one month तक यह सारी tips यूज करनी है सारी tips भली यूज ना करो लेकिन यह जो tip है यह जरूर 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 यूज करना यह आज की सबसे important और सबसे last tip है कि consistency maintain करो एक दिन में कम से कम 5 या 6 shots जालनें ऐसा नहीं होगा एक आज डाला दो दिन बाद दूसरा shot डाला नहीं growth मिलेगी क्या करना है अगर नया channel अभी just start किया है एक दिन में 5-6 shots डालो हमें नहीं पता कौन सा shots चल जाए अचा अभी आप क्या करना अगर यह चीज पर बिलीव नहीं करते है ना YouTube खोलो shots वाला section खोलो वहां पर देखो जो भी आपके screen पर आ रहे है ना shots उनको open करो और उस person के channel पर जाओ और देखो क्या उसके सारे shots popular हुए नहीं सारे shots नहीं मिलेंगे आपको उस person के popular लेकिन कोई ना कोई एक ऐसा shots होगा जिस पर millions of views होंगे तो ऐसी हमें नहीं बता audience को क्या पसंद आ जाए YouTube को क्या पसंद आ आप अब ही से शुरू हो जाओ एक मन तक करो नहीं रिजल मिले ना मुझे comment section में जरूर बताना एक मन बाद में चीक है I'll be waiting चलिए तो यह थे हमारे को steps यह सारी चीजन अगर आप फॉलो करते हैं और अभी जाकर YouTube पर Shorts वीडियो बनाते हैं और एक और चीज में आपको यह करता हूं उसके लिए अलग चानल बना दो अलग नाम रख दो और उस पर Shorts अप्लोड करना शुरू करो वान मन तक consistency के साथ में चीके जी अगर इस वीडियो से कुछ सीखा हो ना तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना साथी YouTube का complete course आ चुका है और अभी तक आपने नहीं दे और मुझे बताईए कि आपको कैसा लग रहा है course और कोई भी नई वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मुझे comment section में बताईए कि ये video हम चाहते हैं और चानल को subscribe करना तो बिल्कुल में भूलेगा question हो, query हो comment section में बता दो और अगर इतना सभी को सीखा हो वीडियो से तो like ज हुआ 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 है